यूपी में बिदान सबाद चुनाओं के मद्दे नजर कॉंग्रिस अपनी सियासी जमीन मजबूत करने में जुटी है और इसी सिलसले में कॉंग्रिस उपाद्यक्ष राहुल गांधी यूपी में 25 दिनों की किसान यात्रा पर हैं आज उनकी यात्रा का तीसरा दिन है इस बीच उत्तर परदेश के मुख्य मंतरी अकलेश यादव ने राहुल गांधी पर चुटकी ली है सियम अकलेश ने कहा कि राहुल जी एक अच्छे लड़के हैं उन्हें उत्तर परदेश जादा आना चाहिए और जादा रहना चाहिए उनके बार बार आने से समाजवादी पार्टी की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा हाँ ये जरूर है कि उनसे दोस्ती हो जाएगी अकलेश के इस बयान के कई माइने निकल कर सामने आ रहे हैं अकलेश का ये कहना कि राहुल गांधी एक अच्छे लड़के हैं राहुल की सियासी शम्ताओं को लेकर व्यंग की तर्स पर देखा जा सकता है साथ ही उत्तरप्रदेश जादा आने वाली बात को निशाने के रूप में भी देखा जा रहा है कि राहुल गांधी उत्तरप्रदेश को कम वक्त दे रहे थे और चुनाओं से पहले ही सक्री हुए है इसके साथ ये बयान अकलेश की रणनीती को भी दिखा रहा है अकलेश का ये बयान एक ऐसे समय में आया है जब सूबे में चुनाओं सिर पर है चुनाओं में अगर सपा कुछ पिछड़ती है तो हो सकता है कॉंग्रस उसकी मदद कर दे इस दिख्टिक ओर से भी अकलेश के बयान का बहुत महत्व है राजनीती में कब कौन किसका दोस्त बन जाए और कौन दुश्मन कोई नहीं जानता ऐसे मकलेश यादव के इस बयान के क्या माइने हैं ये तो आने वाला वक्त बताएगा देखते रहें डीवी लाइव